अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। Chicken steam की रेसिपी लेके आई हूँ बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल से, लेकिन सबसे पहले वेलकम टू my channel. बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी है, बहुत टेस्टी लगती है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ज़्यादातर वेडिंग्स वगैरह पे इस तरीके से जो है Chicken steam होता है। मैंने Chicken की जो लेग्स ली हैं उसको मैंने स्किन रिमूव करके बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। आप Chicken थाई ले सकते हैं, होल Chicken भी ले सकते हैं, आपकी अपनी चॉइस है। तो यहाँ पे अच्छे से वॉश करने के बाद जो है इसमें मैं हाफ़ अ टेबल स्पून के करीब जो है सॉल्ट ऐड कर दूँगी। सॉल्ट ऐड करने के बाद मैं इसमें one by four cup vinegar add करूँगी और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर दूँगी। वाटर वगैरह इसमें ऐड नहीं करूँगी। विनेगर ऐड करने से एक तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, दूसरा इसके अंदर से ब्लड वगैरह रिमूव हो जाएगा, क्योंकि विनेगर और सॉल्ट में डिप रहेगा तो फिर Chicken का कलर you know वाइटर हो जाता है। तो इसको हाफ़ आवर के लिए रख देंगे अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद, और उसके बाद जो है इसको फ्राई कर लेंगे। वॉश नहीं करेंगे, जो ये पानी छोड़ेगा उसको डिस्कार्ड कर देंगे। तो यहाँ पे हाफ़ आवर हो चुका है। ऑयल मैंने फुल गरम कर लिया है। ऑयल फुल हीट अप होना चाहिए। Chicken का कलर आप देख सकते हैं थोड़ा सा उसमें चेंज आया है। ऑयल का टेम्परेचर यहाँ पे फुल हाई है। हमें सिर्फ Chicken को कलर देना है, हमें इसको कुक नहीं करना है इसमें, इसलिए बड़ी फटाफट से हम जो है इसकी साइड भी चेंज कर देंगे और इसको निकाल लेंगे। सिर्फ एक डेढ़ मिनट का जो है ये सारा प्रोसेस होगा। और यहाँ पे देखिए ऐड करने के बाद ऑयल के टेम्परेचर का आपको अंदाज़ा हो रहा होगा। तो यहाँ पे मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। अब साइड्स चेंज करने के बाद जो है वो कलर आप देख रहे हैं कि वो इस पे आ गया है, थोड़ा सा गोल्डन सा, बस इतना ही हमें रिक्वायर्ड है। हम इसको निकाल लेंगे और बाकी का Chicken डाल देंगे। Chicken को ऑयल में से निकाल के हम इसको थोड़ा सा साइड पे रख देंगे, इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उतनी देर तक इसका जो है मैरिनेड रेडी कर लेंगे, जिसकी हम बेसिकली कोटिंग जो है वो इस Chicken के ऊपर करेंगे। तो मैरिनेड रेडी करने के लिए जो है मैंने यहाँ पे योगर्ट ले लिया है, टू टेबल स्पून के करीब जो है योगर्ट लिया है मैंने। योगर्ट आपने कोशिश करनी है कि उसमें पानी नहीं हो। और उसके बाद जो है मैंने वन टेबल स्पून जो है वो garlic and green chilli paste लिया है और जिंजर नहीं जाएगा इसमें। One tablespoon of soy sauce and one tablespoon ही जो है इसमें चिली सॉस लिया है मैंने। और ये सब इंग्रेडिएंट्स ऐड करने के बाद जो रेगुलर की स्पाइसेस हैं वो जाएंगे इसमें। वन टीस्पून जो है वो इसमें मैंने रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं।
हाफ़ अ टी स्पून से थोड़ा सा कम सॉल्ट ऐड किया है। एज़ you know वो मैं Chicken में ऑलरेडी ऐड किया था और one teaspoon black pepper powder और टू टीस्पून के करीब जो है वो आप क्रश्ड कोरिएंडर सीड्स ले लें। वैसे अगर इस रेसिपी में आप पिसा हुआ सूखा धनिया डालें ना तो उसका ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आएगा। तो हाफ़ अ टी स्पून के करीब जो है वो मैंने रेड चिली पाउडर ऐड कर दिया और जो है साथ में वन टेबल स्पून के करीब लेमन जूस ऐड कर दिया। बाकी जो स्पाइसेस हैं वो आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप इसमें चाट मसाला की एडिशन करेंगे that would be very perfect and very good. यहाँ पे मैंने जो है वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम जो है वो केचप ऐड किया है। लोग इसमें जो है रेड फूड कलर ऐड करते हैं, बट मैं जो है सिंथेटिक फूड कलर ऐड करने के बिल्कुल हक़ में नहीं हूँ, ऐसे मतलब डायरेक्टली चीज़ों के ऊपर। और जस्ट बिरयानी वगैरह में मैं ऐड करती हूँ, मैं बाकी इस तरह इन चीज़ों के ऊपर ना फूड कलर्स ऐड नहीं करती। तो अगर आपने इसको थोड़ा टेम्पटिंग बनाना है तो बेशक एक पिंच के करीब जो है वो आप ऐड कर लें। तो यहाँ पे मैंने सारी लेग्स के ऊपर जो है वो अच्छे से मसाला लगा दिया। और जो स्टार्ट में मैं आपको बात बताना भूल गई कि आपने लेग्स के ऊपर डीप कट लगा लेने हैं उनको, जब आपने विनेगर एंड सॉल्ट में डिप करना है उससे पहले वॉश करने के बाद डीप कट लगा लेने हैं। फिर ये होगा कि ये जो मसाला है वो बहुत अच्छे से आप उसके अंदर तक लगा पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पार्चमेंट पेपर ले लिया एक सीव के ऊपर और उसके ऊपर मैंने ये सारी जो Chicken लेग्स हैं वो डाल दी, बाकी का मसाला इसके ऊपर डाल दिया। ये मेरे पास थोड़े से सेसमी सीड्स थे, ये मैंने इसके ऊपर डाल दिए। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं ठीक है, नहीं है तो भी अच्छा ही बन जाएगा। तो पार्चमेंट पेपर को मैंने इस तरीके से जो है फ़ोल्ड कर दिया। फ़ोल्ड करने के बाद जो है वो मैंने इसकी साइड चेंज कर दी थी ताकि ये सिक्योर हो जाए। यहाँ में मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया था, उसके अंदर एक स्टैंड लगाया था और उसके अंदर ये रख दिया था। उसके बाद मैंने प्रेशर कुकर को कर दिया बंद। फाइव मिनट तक प्रेशर कुकर का जो फ्लेम है वो हाई रहा था। जब आपको फ़ील हो जाए कि उसमें स्टीम अब बन गई है तो आपने फ्लेम को लो कर देना है। लो करने के बाद 45 मिनट तक मैं इसको ऐसे पड़ा रहने दूँगी। दही की मज़ेदार सी चटनी रेडी कर रही हूँ जो कि मैं लिक्विड में बना के रख लेती हूँ, क्योंकि दही यहाँ पे काफ़ी गाढ़ा होता है। तो पानी डालने की बजाय मैं लिक्विड चटनी बनाई होती है जो कि मैं उसके अंदर डाल देती हूँ। तो बातें करते करते Chicken जो है वो हमारा स्टीम हो चुका था, जो कि मैंने लो फ्लेम पे जो है ना वो 45 मिनट तक उसको प्रेशर कुकर में स्टीम किया है और वेट उसका रखा था प्रेशर कुकर पे, ठीक है, प्रॉपर जिस तरीके से प्रेशर चलाते हैं और उस तरह ही चलाया था, लेकिन स्टार्टिंग में फाइव मिनट के लिए हाई फ्लेम था, जब उसमें स्टीम बन गई तो लो फ्लेम कर दिया था, ठीक है। हाई फ्लेम पे ना कुक कीजिएगा क्योंकि उसके अंदर स्टैंड होगा तो ये रिस्की हो सकता है। तो जी हाँ, यहाँ पे Chicken steam बहुत अच्छा सा रेडी हो गया था। फ्राइंग करने का ये गुड इफ़ेक्ट था कि जो भी हम इसके ऊपर मैरिनेट हमने लगाया तो वो बहुत अच्छे से स्टिक हो गया था। उसके बाद मैंने थोड़ी सी फ्राइज़ सिंपल सी, बहुत ही सिंपल सी फ्राइज़ साथ में बना ली थी और थोड़े से सेसमी सीड अगेन से गार्निश कर दिए थे। होप सो ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching. Channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया। Stay tuned for more videos.